हेलो अबरीवन वेलकम बाक तु माई चैनल आई होप यू आ डूइंग वेल सो आज के इस वीडियो में हम यूनिवर्स्टी आफ क्यालकटा से रिलेटेड अपडेट्स को डिस्क्स करेंगे दो नोटिफिकेशन्स आए हुए हैं पीएशडी के और उसी को हम इस वीडियो में डिस्क्स करेंगे उसके लिए आपको सबसे पहले इनको ओफिशल वेबसाइट पर विजिट करना होगा caluniv.ac.in उसके बाद आप ये नोटिफिकेशन या नोटिफिकेशन का जो वेब पेजे इस पर विजिट करेंगे ठीक है इसी तरह से सब्जेक्ट वाइज आता है भी माट्स के फार्म ओवर हो चुके हैं तो प्लीज एक बार आप इंट्रेस्टेड हो तो देखते रहा करिये weekly at least okay so yes अब हम open करते हैं one by one in notifications को और देखते हैं so yes now this is the notification for PhD program in polymer science and tech online ही आपको apply करना है 3rd August तक करना है ठीक है HOD का यहाँ पर email address दिया हुआ है so यह दो email IDs है दोनों messages पर चाहें कर सकते हैं second वाला प्रिफर कर सकते हैं या फिर आपको एक पर send करके cc कर सकते हैं तुसरे पर चीक है application form download करेंगे उसे fill करेंगे उसके बाद self-attested copies होंगी आपके सभी mark sheets की documents की and application fee 100 rupees जो pay करेंगे आप SBI करेंगे तुसकी भी fee receipt होगी ठीक है कैसे payment करना है तो यहां लिखा हुआ है आप SBI like email ID पर visit करेंगे sorry not email ID इस website पर visit कर लीजेगा फिर West Bengal select करना होगा फिर education institution Calcutta University miscellaneous fee head and category होगा PhD fill up etc सो यह सभी देख लीजे and application number mention कर दीजेगा remark box में ठीक है और इसका जो soft copy होगा वो ले लीजेगा फिर आपको यह सभी documents 3rd अगर से पहले पहले इन दोनों में से किसी email ID पर send करना है right next है criteria so eligibility क्या है अगर आप इंट्रिस्टेड हो तो including अगर आप प्रोजेक में कहें बट आप अभी PhD में रोल नहीं है तो आप भी apply कर सकते हैं सब्सक्राइब बीटेक डिग्री है या फिर engineering में डिग्री है एंटेक आइकन से या master of science है तो आप eligible है apply करने के लिए या फिर अगर आपको रिटेन नहीं देना होगा रेट देना होगा देन जिनके पास MSC डिग्री है नेट गेट या एंफिल किया है आपने या फिर अगर आपके पास m.tech की डिग्री है ठीक है master of engineering या टेक तो आपको रिटेन नहीं देना आप directly interview देंगे ठीक है and then percentage कितने required है तो 55% marks आपके master's में होने चाहिए correct and yes उसके बाद अगर आपका selection उता interview के बाद तो आप पो enroll हो जाएंगे PhD में examination mode online होगा so ret exam google classroom platform के through होगा and then interview google meet के through होगा सब process online है vacancies total 20 है last day 3rd of august है return होगा 5th of august को ठीक है तीन बजे से होगा पाच अगस्त को interview होगा आठ अगस्त को then कोई भी TA DA नहीं पे किया जाएगा and बागी जो points उन्हें भी आप देख सकते है and this is the application form for admission तो इसी को आपको download करके आप fill कर दीजेगा इसको print करके कर सकते है then scan करके submit कर दीजेगा right 100 रुपी application fee है इसको ध्यान र करतें botany के notification को so yes now this is the advertisement for admission to PhD program in department of botany so अगर आप interested हो तो आप apply कर सकते है 15 candidates maximum है जो कि select होंगे ठीक कम हो सकता है बर ज्यादा नहीं होगा 15 से next अगर आप apply कर रहे हैं तो देखे candidates desiring to appear in direct exam में apply so अगर आप देना चाहते हो interested हो PhD में तो apply कर सकते हैं prescribed pro forma होता है and application fee again hundred है कैसे pay करना है यह process लिखा हुआ है same ही है eligible होंगे तो आप एक mcq test होगा return test उसमें appear होना होगा एक hour duration को होता है उसके बाद qualify करेंगे तो interview होगा right next है जिनके पास u g c c s i r f a net है net l s s let gate है या फिर i c m r g r f a d s t in s fire fellow को और fellowship etc तो आपको return नहीं देना आप directly interview देंगे application online ही करना है आपको यहां पे भी यह रहा email id ठीक है इस email id पे आप application को submit करेंगे next last date so 25th of July is the last date date and time क्या है so 5th of August को आपका online exam होगा online ही होगा clearly mention किया गया है then list आएगी फिर interview 12th of August को होगा right next है कि rate qualification का मतलब fellowship नहीं है so yes ये थी update and ये था in fact advertisement के notification से from University of Calcutta and that is it for today subscribe कर लीजे का channel को and yes thank you so much for watching